हाँ तो फ्रेंड्स आज शुरू करते हैं प्रोनाउन का क्लास लास्ट ठीक है? ये थर्ड क्लास है। आज प्रोनाउन हमारा फिनिश हो जाएगा, ठीक है? तो इसमें बात करते हैं डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन क्या होते हैं। देखो डेमोस्ट्रेटिव जैसे पता ही चल रहा है कि एक डिस्ट्रीब्यूशन टाइप का सेंस इसका दिखता है डेमोस्ट्रेट करता है, ठीक है? जैसे हम बात करेंगे डेमोस्ट्रेट कैसे करेगा, हम बात कर रहे हैं दिस जैसे कि मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि दिस हमारा होता है जब हम बात करें यह, कब आप नियर की बात कर रहे हो, नज़दीक की बात करते हैं, ठीक है? और हमारा जो दैट होता है ना, दैट हम यूज़ करते हैं, जो हमारा दैट जो प्रोनाउन है वो यूज़ करेंगे हम किस केस में, वह, और कब की बात होगी, जब वो फार होगा, यानी कि दूर होगा। क्या होगा? दूर होगा, उस केस में हम दैट यूज़ करते हैं। और दीज हमारा प्लूरल के लिए होता है, एक से ज़्यादा चीज़ हो, और जब ये होता है मतलब जो वो क्या होगी, वो नज़दीक होगी, वो क्या होगी, नज़दीक होगी, नियर होगी, ठीक है। और दोज होता है दोस्तों, जब आप दूर की बात कर रहे हो और वो एक से ज़्यादा हो, तो उसके क्या कहते हैं हम, उसको कहते हैं हम दोज, ठीक है। तो ये डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन की तरह भी यूज होते हैं और ये एडजेक्टिव भी होते हैं, डेमोस्ट्रेटिव एडजेक्टिव। कभी एडजेक्टिव की तरह यूज हो गए, कब प्रोनाउन की तरह यूज हो गए। तो इसके बारे में मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि प्रोनाउन और एडजेक्टिव किस तरह से यूज किए जाते हैं। तो देखते हैं यूज कैसे होंगे, ये डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन की तरह कैसे यूज करते हैं, बात करते हैं। दिस, ये मैं बता चुका हूं कि ये नजदीक के लिए होता है और सिंगल सिंगुलर के लिए होता है, एक जब हम एक की बात करें, जैसे this is my cat, cat क्या है, सिंगल है, एक की बात करें। अगर हम कैट्स की बात करते, एक से ज्यादा की बात करते, एक से ज्यादा बिल्लियां, तो मैं दिस नहीं बोलता, फिर मैं क्या करता, these are my, these are my cats होता है, फिर दीज आर माई कैट्स होता है, ठीक है। जब हम प्लूरल में हम दीज यूज करते हैं, फिर ठीक, कब के लिए, नजदीक के लिए। और यहाँ पे दैट हमने यूज किया दूर के लिए और एक के लिए यूज करा, ये अब क्या है, दूर है, और ये क्या था, नजदीक आपके पास ही था जबकि हम बात कर रहे थे यहाँ पे, ये क्या था, नियर था, ठीक है। अब बात करते हैं दी, जैसे कि मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, ये प्लूरल के, देखो डॉग्स है तो प्लूरल होगा इस केस में, तो, तो ही दीज यूज करेंगे, दीज यूज करेगा तो आर ऑब्वियसली आएगा क्योंकि प्लूरल है, ठीक है दोस्तों। इस तरह से हो गया। आप यहाँ पे नोटिस करोगे जो ये डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन क्यों है, क्योंकि ये किसको फॉलो कर रहे हैं, वर्ब इसके बाद आ रही है, आपकी वर्ब आ रही है। आपने देखा होगा आ, हमारा जो सब्जेक्ट होता है वो या तो प्रोनाउन होता है या नाउन होता है, और वो नाउन और प्रोनाउन जो हमारा सब्जेक्ट होता है वो किसको फॉलो करता है दोस्तों, वर्ब को। वर्ब क्या हो सकती है, हेल्पिंग वर्ब भी हो सकती है और मेन वर्ब भी हो सकती है। तो यहाँ पे आर हमारी हेल्पिंग वर्ब है। हेल्पिंग वर्ब से अगर वर्ब से पहले आपको दिखे दिस, दैट, ये सब वर्ब से पहले दिखे तो आपको तुरंत समझना जा, जाना चाहिए कि ये किसकी तरह यूज हो रहा है, प्रोनाउन की तरह गाइस, ठीक है। फिर ये किसकी तरह यूज हो रहा है, प्रोनाउन की तरह, क्योंकि स्ट्रक्चर ये होता है, आपका प्रोनाउन आया, फिर उसके बाद आपकी वर्ब आती है, फिर आपका अदर चीजें हैं जो भी उसमें आ रही हो, ठीक है, मेन वर्ब या रेस्ट ऑफ दिस ऑब्जेक्ट, ये सब, ठीक है।
इस तरह से फॉर्म है। तो मैंने कहा वर्ब से पहले आपको ये दिखे तो आपको समझ जाना अगर ये यूज हुए हैं तो क्या यूज हुए हैं, प्रोनाउन की तरह यूज है। दोज भी इसी तरह से प्लूरल के केस में यूज होगा। फील्ड्स आर, देखो फील्ड्स, अब के दोज फील्ड्स, दोज फील्ड्स दोस्तों देखो ये पूरा का पूरा एक नाउन बना, क्योंकि दोज तो कुछ भी नहीं है, हमें तो मेंशन करना पड़ेगा दोज व्हाट, दोज क्या फील्ड्स, यहाँ खेत, यानी कि फील्ड से लिखा हो तो एक से ज्यादा खेत। अब ये पूरा का पूरा नाउन बना। देखो दोस्तों यहाँ खाली दोज नाउन नहीं है, यहाँ पे दोज ही प्रोनाउन नहीं है सारे खाली आपका ये जो पूरा का पूरा एक सब्जेक्ट बना वो इस प्रोनाउन और इस सब्जेक्ट को जोड़ के ये पूरा का पूरा इस नाउन को जोड़ के पूरा का पूरा सब्जेक्ट बना। तब देखो आप फिर से देख पा रहे होंगे ये वर्ब को फॉलो कर रहा है। तो यहाँ पे क्या हुआ, दोज फील्ड्स आर माइन, ठीक है, तो इस तरह से यूज हुआ है। अब आप यहाँ पे नोट देखो, if these that these those such the same, देखो सच द सेम, ये सारे के सारे आ, देखो are come before a noun, अगर ये नाउन से पहले आए they are called demonstrative adjective, तो ये क्या है, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव की तरह काम करेगा। और इस केस में भी डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव की तरह, क्योंकि यहाँ नाउन है, नाउन से पहले ये यूज हुआ तो ये एडजेक्टिव की तरह काम किया, ना कि प्रोनाउन की तरह। आप इस चीज को समझ लें, ठीक है, क्योंकि नाउन से पहले यूज हुआ तो demonstrative pronoun noun adjective use होगा, अगर वर्ब से पहले यूज हुआ तो डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन की तरह यूज होगा, जो कि बता चुका हूं। यूज ऑफ दैट ऑफ और दोज ऑफ, देखो दोस्तों ये एग्जाम ओरिएंटेड काफी एग्जाम ओरिएंटेड है, ये जो रूल है ये काफी एग्जामों में पूछा जाता है। दैट ऑफ और दोज ऑफ कैसे, जब हम दो चीजों को कंपेयर करते हैं डिफरेंट कंडीशन के, ठीक है, दो चीजों को डिफरेंट कंडीशन के हम कंपेयर करते हैं तो उस केस में यूज करते हैं। जैसे मैंने कहा द क्लाइमेट, यानी कि यहाँ का मौसम या मौसम, ठीक है, वातावरण, the climate of Dehradun is better than Delhi. अब आप यहाँ पे देखिए बेटर देन हम यूज कर रहे हैं किस केस में, कंपैरेटिव के केस में। किस केस में दोस्तों हम करते हैं कंपैरेटिव के केस में। कंपैरेटिव के केस में हम यूज करते हैं। कंपैरेटिव का मतलब हमारा जब हम कंपेयर कर रहे होते हैं, ठीक है, चीजों को कंपेयर कर रहे होते हैं, ठीक है। जैसे मैंने देहरादून के क्लाइमेट को दिल्ली के क्लाइमेट से कंपेयर करना चाहता हूं कि कहाँ का ज्यादा है, तो हम बेटर का यूज करेंगे, क्योंकि दो चीजों की बात हो रही है तो बेटर हम कंपेयर कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे कंपेयर की बात हो रही है। आप देखिए the climate of Dehradun is better than Delhi, तो यहाँ पे देखो हम यहाँ देहरादून की तो हम क्लाइमेट को कंपेयर कर रहे हैं, पर देहरादून की दिल्ली को हम दिल्ली सिटी से कंपेयर कर रहे हैं, जो कि दोस्तों क्या हो जाएगा, गलत। आपको अगर देहरादून का क्लाइमेट कंपेयर करना है तो क्लाइमेट को क्लाइमेट से कंपेयर कीजिए, बात सही है भाई, क्लाइमेट को क्लाइमेट से कंपेयर कर रहे हैं ना हम, ऐसा नहीं कर सकते कि भाई दिल्ली का तो हम देहरादून का हम क्लाइमेट कंपेयर कर रहे हैं और दिल्ली की सिटी कंपेयर कर रहे हैं, ये गलत हो जाएगा। तो आपको क्या करना, द क्लाइमेट ऑफ देहरादून, ठीक है, इज बेटर देन, अब लिखेंगे हम यहाँ पे दैट ऑफ दिल्ली, ये सही है दोस्तों, ये करेक्ट है, बट ये गलत है। क्यों? देखो the climate of Dehradun is better than कौन सा, दैट ऑफ दिल्ली, जो दिल्ली का है उससे, क्योंकि ये दैट ऑफ से क्या हो गया, अब कंपेयर हो गया climate to climate, that of लगाने से, ठीक। जैसे the roads of Delhi is better than those of Dehradun. अब यहाँ पे देख रहे हो, अब ये प्लूरल है रोड, यहाँ पे क्लाइमेट क्या है, सिंगल है, एक ही होता है क्लाइमेट, ठीक है। तो क्लाइमेट की बात हुई तो हमने दैट ऑफ यूज करा। अब यहाँ प्लूरल की बात है, रोड है तो सड़कें क्या है दोस्तों, सड़कें एक से ज्यादा है, एक सड़क की तो बात हो नहीं रही, तब तो मैं खाली रोड कहता, बट हम कह रहे हैं रोड से, यानी कि एक से ज्यादा सड़क, यानी कि सड़कें की बात कर रहा हूँ। तो द रोड्स ऑफ दिल्ली, जो रोड दिल्ली की रोडें हैं वो बेटर देन है किससे, दोज ऑफ देहरादून, जो देहरादून की रोडों से बेटर है। तो दोज ऑफ से क्या पता चल गया कि रोड का रोड से कंपैरिजन होगा कि ना कि सिटी से। तो इस तरह से इसका यूज होता है, जो कि एग्जाम में काफी पूछा जाता है। तो कंपैरिजन जब भी किया जाता है तो सेम सेम तरह की सेम तरह की थिंग्स का कंपैरिजन किया जाता है। आप सिटी का कर रहे हो तो सिटी से करें, आप कहीं के क्लाइमेट का कर रहे हो तो वहीं के क्लाइमेट से करें। ऐसा नहीं कर सकते हो आप एक जगह की, आप सपोज आप किसी कहीं के गेहूं का कंपैरिजन कर रहे हो तो उस सिटी के गेहूं के कंपैरिजन से करने के लिए आपको दैट ऑफ लगाना पड़ेगा उस सिटी से पहले, और या दोज ऑफ लगाना पड़ेगा प्लूरल के केस में, ठीक। आप ऐसा नहीं करेंगे कि देहरादून का आपने सपोज आपने कहीं का गेहूं कंपेयर कर रहे हो और दूसरी सिटी कंपेयर कर रहे हो, जैसे कि फर्स्ट एग्जांपल में देख रहे थे, तो वो गलत हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब है यूज ऑफ वन और वंस, कैसे यूज करते हैं, avoiding repetition we use them, ठीक। रिपीटेशन को अवॉइड करने के लिए हम यूज करते हैं, और जैसे कि हमने बोला है नाउन को, प्रोनाउन को हम यूज करते हैं काई के लिए, ताकि नाउन की रिपीटेशन ना करनी पड़े। जैसे देखो this is the new window, अब दिस देखो क्या है, इसके बाद वर्ब आई है तो ये प्रोनाउन है। This is the new window, ठीक है, that is an old one, देख रहे हो, दैट इज एन ओल्डन, और वो ये क्या है, यह तो न्यू विंडो है और वो वाली क्या है, पुरानी है। तो ये सिंगुलर के केस में one, that is the old one, नहीं तो मुझे लिखना पड़ता this is the new window that is that is that is the old window. तो विंडो दोबारा लिखने के ना लिखनी पड़े इसलिए मैंने वन लिख दिया, ठीक है, that is the old one. तो ये भी हम यूज करते हैं किस केस में, ताकि इस नाउन को बार बार रिपीट ना करना पड़े, ठीक। जैसे दीज, ये दिस तो होता हमारा सिंगुलर के लिए, प्लूरल के लिए these are the new books, ये क्या है, नई किताबें हैं। देखो ये प्लूरल केस हो गया, यहाँ पे विंडो सिंगल है, और अगर विंडोज होता दोस्तों, विंडोज तब प्लूरल होता, यानी कि एक से ज्यादा खिड़कियां हो जाता, फिर एस नहीं है तो यानी कि एक खिड़की है। These are the new books, ये क्या है, नई किताबें हैं, दैट आर ओल्ड वंस, देखो यहाँ पे वंस कर दिया क्योंकि प्लूरल है, तो आप इस तरह से समझें, ठीक है।
अब बात करते हैं यूज ऑफ रिलेटिव प्रोनाउन को कैसे यूज करते हैं, ठीक है। जो क्लाउज और फ्रेज और नाउन, ठीक है, प्रोनाउन, इन सबको क्या कहते हैं, किस तरह से यूज करें। Pronouns which connect a clause और phrase to a noun, noun से जो क्लाउज और फ्रेज या प्रोनाउन से जोड़ते हैं उनको क्या कहते हैं हम, रिलेटिव प्रोनाउन कहते हैं। जैसे who, which, that, what, why, ये क्या है, रिलेटिव प्रोनाउन है। कैसे, he met a boy who was coming from the market, उस ए, वह एक आदमी से मिला जो कहाँ से आ रहा था, वो आ रहा था मार्केट से। तो हु, देखो ये क्या हो गया, रिलेटिव। क्यों रिलेटिव है, क्योंकि उस मैन को, उस मैन को, उस नाउन को इससे क्या करा उसने, आ, उस नाउन को, ये प्रोनाउन है, कौन सा रिलेटिव प्रोनाउन है, देखो यहाँ पे वॉज है ना, तो वॉज हमारी क्या है दोस्तों, वॉज हमारा जो है, वॉज हमारी है क्या, वर्ब है, वर्ब से पहले प्रोनाउन है, तो ये प्रोनाउन की तरह यूज हुआ है। और यहाँ पे मैन देख रहे हो, इसी मैन के लिए यूज हुआ है, इसके रिलेशन बताने के, कौन, ही मैट ए मैन, किस मैन से, हु, हु मतलब जो, जो क्या है मार्केट से आ रहा था, उसका रिलेशन बताने के लिए इसने हु यूज करा हमने यहाँ पे। जैसे I wrote, I sorry I wore I wore T shirt, एक टी शर्ट पहनी, which I had bought recently, जो कि मैंने रिसेंटली खरीदी थी, ठीक है। तो विच आ गया क्योंकि ये क्या है, नॉन लिविंग थिंग्स है, तो हु नहीं लगाएँगे इस पे, हमने विच यूज करा, क्या, रिलेटिव प्रोनाउन की तरह, ठीक है। अब रिलेटिव प्रोनाउन, ये रिलेटिव, ठीक है, आई, आई क्या है, प्रोनाउन है, तो ये इससे पहले हो गया, ठीक है, रिलेटिव प्रोनाउन इस तरह से, ठीक है। तो ये है दोस्तों। अब बात करते हैं रिलेटिव प्रोनाउन में, जैसे आपका हु, विच और दैट, ये सब्जेक्ट इन्हें सबऑर्डिनेट क्लॉज में कैसे सब्जेक्ट बनते हैं, यानी कि सब्जेक्टिव केस इनका कब रहता है। The girl who came here is a singer, the girl who came here is a singer. अब ये क्या है, हु सब्जेक्ट है यहाँ पे, हु क्या है, सब्जेक्ट है। द गर्ल, कौन सी गर्ल, हु जो यहाँ पे आई, तो ये सब्जेक्ट है। Relative pronouns whom, which और that are used an object in the subordinate clause. आप याद रखें जब भी ये यूज होंगे ना, तो ये किस तरह से होंगे, सब्जेक्टिव केस में यूज होंगे। जैसे कि यहाँ पे हुआ the girl who came here is a singer, जो गर्ल आई है वो यहाँ पे, वो क्या है, सिंगर। अब ये सब्जेक्ट बना है, किसका सब्जेक्ट, सिंगिंग करने का, ठीक है, सिंग करने का, आने का, जो आई यहाँ पे, ठीक है। जैसे ही कम है, कम क्या है, वर्ब है, तो ये इसके लिए क्या बना, सब्जेक्ट बना, ठीक है। तो ये तो सब्जेक्ट के केस में यूज होते हैं हु, विच और दैट। और दोस्तों हुम, विच और दैट, यहाँ पे हुम थोड़ा सा अलग है, दैट और विच को तो आप ऑब्जेक्ट के केस में यूज कर सकते हैं, पर हुम को करेंगे ऑब्जेक्ट के ही केस में, इसको तो आप सब्जेक्ट केस में भी यूज करते हैं जैसे कि यहाँ किया है, बट हुम को करेंगे ऑब्जेक्ट के ही केस में। जैसे he has a daughter whom he लव्स वेरी मच, जिससे वो प्यार करते हैं, तो ये क्या है, ऑब्जेक्ट है दोस्तों। ही हैज ए डॉटर, उसके पास एक लड़की है जिसे वो बहुत प्यार करता है, ठीक है, तो हुम आ गया। जैसे ही the book that I bought is very costly, ठीक है, देखो द बुक एक किताब जो कि काफी मैंने खरीदी वो क्या है, काफी कॉस्टली है, ठीक है, तो दैट यूज करा रिलेटिव के लिए, और विच भी आप कर सकते हैं, ठीक है। If a living and a non living things are connected by and, अगर लिविंग हो चाहे नॉन लिविंग थिंग्स है, अगर कनेक्ट हुई है एंड से, ए रिलेटिव फिर हम दैट यूज करें। दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एरर मिस्टेक हम इसमें कर लेते हैं। जैसे कि देखो the boy and his dog, अब देख रहे हो बॉय देखोगे आप तो क्या है, ठीक है, अगर हम बात करेंगे बॉय तो क्या है और हिज डॉग, देखो ऐसे तो देख लिया जाए तो डॉग नॉन लिविंग नहीं है, बट एक्चुअली हम इसके साथ हु नहीं यूज करते हैं, ठीक है, और बॉय हमारा क्या है, लिविंग तो है ही, ठीक है, जो हमारे जानवर होते हैं उनके साथ भी हम दैट यूज करते हैं, ठीक है। The boy and his dog, तो इस केस में हमने क्या यूज करना है, दैट। क्या करना है दोस्तों, दैट यूज। इस केस में हम विच नहीं यूज कर सकते, याद रखें, हु नहीं यूज कर सकते हैं, ठीक है। We saw yesterday have been kidnapped, ठीक है, that is due after a superlative degree, ये हो गया आपका। क्यों, देखो हमने एंड से जोड़े हैं दो तरह के, एक तो आपका लिविंग था, एक आपका देखो नॉन लिविंग तो नहीं है डॉग, बट हम इनको हु, हु और विच के साथ हम नहीं यूज करते हैं जानवरों को, ठीक है, तो इसके साथ भी हम डैट यूज करेंगे। देखो the dog and his, the boy and his dog, which नहीं यूज करेंगे, क्योंकि विच का मतलब क्या होता है दोस्तों, कौन सा, कौन सा, ठीक है, या कौन सी, इस तरह से, ठीक। तो इस केस और दैट का मीनिंग भी यहाँ पे वही है, कौन सा या जो, ठीक है, that the boy and his dog that we saw, जो हमने कल देखे वो किडनैप हो गए हैं, ठीक है। तो इस केस में आपने देख रहे होंगे यहाँ पे दैट यूज किया है। That is used after superlative, जब सुपरलेटिव डिग्री आएगी दोस्तों तो दैट ही यूज होगा। जैसे Sunil is the most laborious, अब देख रहे हो आप सुपरलेटिव डिग्री मोस्ट है तो इससे पहले दा यूज होता है, जैसे कि मैं आर्टिकल में बता चुका हूँ आर्टिकल वाले चैप्टर में। Sunil is the most laborious student, ठीक है, है that I have ever seen. अब देखो दोस्तों दैट यूज करा हमने, क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे सुपरलेटिव यूज करा। हम ऐसे नहीं कर सकते कि Sunil is the most laborious student which I have ever seen, वो गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है सुपरलेटिव डिग्री के बाद दोस्तों हमेशा दैट फॉलो होता है, ठीक। अब है all denotes people and is used as subject.
ऑल सब्जेक्ट की तरह यूज होगा, हु और that must be used used and not to be whom और विच। और इसके साथ दोस्तों सब्जेक्ट ऑल होगा तो इसके साथ हमेशा हु और दैट यूज किया जाएगा और हुम और विच ना यूज करें अगर ऑल दिख जाए। जैसे ऑल हु, तो ये मत करना ऑल, ऑल विच या ऑल हुम, ये नहीं करेंगे। ऑल के साथ या तो हु आएगा या दैट आएगा। All who are interested in going village should get ready, ठीक। द ऑल द मनी, देखो all the money subject, all the money, फिर देखो दैट, यहाँ पे हमने या तो हु यूज कर सकते हैं ऑल के बाद या दैट यूज कर सकते हैं, ये बात आप याद रखें। All the money that he gave me has been spend, जो भी उसने मनी मुझे दी थी वो क्या हो गई, स्पेंड हो गई। तो ऑल के बाद दोस्तों हमेशा या तो दैट आएगा या हु आएगा, इतना ध्यान रखें, ठीक है। जैसे all plus uncountable noun always follows that. अगर आपने ऑल यूज किया है और अनकाउंटेबल नाउन यूज किया है, आपने ऑल और अनकाउंटेबल नाउन यूज किया है तो आप किससे करोगे, दैट से फॉलो करोगे। Everything, nothing, the only, any, all, everyone, none, no, nobody, must, much, sorry, little, the same, the few, the little, ये जितने भी हैं ना, ऑल प्लस ऑल के साथ अगर अनकाउंटेबल नाउन ऑलवेज क्या करोगे, दैट को फॉलो करेंगे, will take that after them. और यहाँ पे दोस्तों मैं कह चुका हूँ ऑल जब अगर आएगा और अनकाउंटेबल नाउन है तो वो हमेशा दैट फॉलो करता है। जैसे all, all the money, money भी क्या है, अनकाउंटेबल है दोस्तों, ठीक है, ठीक है। ये अगर आपका काउंटेबल है तो आप हु यूज के केस में यूज करते हो, ठीक है। अनकाउंटेबल में आप हमेशा क्या यूज करोगे, दैट। ये हो गया। अब बात देखें everything, nothing, the only, any, जो इस तरह से अगर स्टार्ट होते हैं, everyone, no, no, nobody, much, little, the same, अगर ये यूज हो रहे हैं दोस्तों तो आपका दैट आएगा। जैसे शी प्रोवाइड्स मी एवरीथिंग, देखो एवरीथिंग दैट आई नीड, तो उसके लिए दैट यूज कर लिया। This is the only mobile, ये केवल एक ऐसा मोबाइल है, द ओनली आया, दिस इज द ओनली, फिर मोबाइल आपका नाउन है। This is the only mobile that, यहाँ पे भी हमने दैट यूज करा। आई बॉट यस्टरडे, जो मैंने कल खरीदा, ये वही मोबाइल है जो मैंने कल खरीदा। जैसे दिस इज द सेम, अब देखो द सेम, इसके बाद भी आप दैट को फॉलो करेगा ही करेगा। आपका द ओनली था तो दैट से फॉलो करेगा अगर आपको उसे रेफरेंस देना हो। जैसे the he provides me everything, everything उसके बाद that. This is the same shopkeeper that deceived me, जिसने मुझे धोखा दिया, ठीक है, शॉपकीपर्स दैट। ये देखो ही सेंट नोबडी, देखो nobody, he sent nobody that guide me, उसने कुछ किसी को नहीं भेजा जो मुझे हेल्प करता। देखो इसका मतलब, इस दैट का मतलब जो आएगा।
ठीक है, जो या जिसने, इस टाइप का इसका सेंस आएगा दोस्तों यहाँ का दा का। जैसे she provides me everything that I need, उसने मुझे वो सब कुछ चीजें प्रोवाइड की, ठीक है, वो सब कुछ प्रोवाइड किया जिसकी मुझे जरूरत थी। देखो जिसकी, जिसकी या जिसने या जो, ये सब इसका मीनिंग आएगा। जैसे this is the only mobile that I bought yesterday, ये वही मोबाइल है जो मैंने कल खरीदा था, ठीक है। तो इस टाइप का इसमें सेंस आता है, तो दैट आएगा। कौन कौन से आपके पास, हमारे पास जो ऐसे इस टाइप के जो वर्ड्स है दिए हुए, हाँ वन सेकेंड दोस्तों, हाँ तो फ्रेंड्स, तो इस तरह से इसमें जो जिसने जिसकी तरह का सेंस निकलेगा, ठीक है। प्रीपोजिशन प्लस होम, प्रीपोजिशन के बाद दोस्तों ऑब्जेक्टिव आएगा, is used but not preposition plus ये तो हमें पता ही है कि प्रीपोजिशन के बाद हमारा ऑब्जेक्टिव केस आएगा। जैसे by whom was the Maharashtra Mahabharata written, किसके द्वारा महाभारत रिटर्न की गई थी, तो बाय दोस्तों क्या है, ये हमारी प्रीपोजिशन है। क्या है दोस्तों, प्रीपोजिशन, और प्रीपोजिशन के बाद हमेशा होम आएगा जिसके केस में, ठीक है, हु नहीं आएगा। या आप ऐसे लिख रहे हो तो who was the Mahabharata written by, तो आपका जो बाय है उस केस में तो वो लास्ट में चले जाएगा, दोनों ही करेक्ट है। या तो आप हु स्टार्टिंग में रखें सब्जेक्ट तो लास्ट में आपका प्रीपोजिशन लास्ट में चले जाएगा, पर प्रीपोजिशन और हु कभी साथ नहीं आएगा, ठीक है, हु और प्रीपोजिशन कभी साथ नहीं आता, ये करेक्ट है। प्रीपोजिशन के बाद ऑब्जेक्टिव केस आता है, ऑब्जेक्ट क्या हमारा होम होता है, हु का ऑब्जेक्ट, ठीक है। जैसे आई का ऑब्जेक्ट क्या होता है, मी होता है, ही का ऑब्जेक्ट क्या होता है, हिज होता है, सॉरी हिम होता है, ठीक है। तो इस तरह से, इसी तरह से हमारा हु का जो ऑब्जेक्ट होता है, हु सब्जेक्टिव होता है, इसका जो ऑब्जेक्ट होता है दोस्तों वो होता है होम, ठीक है। इसी तरह से आप याद रखें। इंटेरोगेटिव फॉर्म्स में क्या होता है, देखो हु आर यू, जब आपका स्टार्टिंग में हु हो, ठीक है, सेंटेंस में, ठीक, तो इस तरह से कर दिया। और I know, I know who you are, और इस केस में हमने ऐसे यूज करा, तो आप देखो दोनों में फर्क आया। हु क्या होता है, फ्रेज के बाद आता है। देखो दोस्तों, जब तो स्टार्टिंग में होगा आपका हु, कहाँ होगा, स्टार्टिंग में, तो वो तुरंत बन जाएगा इंटेरोगेटिव फॉर्म्स। इंटेरोगेटिव फॉर्म में, ठीक है, इंटेरोगेटिव फॉर्म में क्या होगा आपका हु के बाद, जैसे कि मैं टेंसेस के चैप्टर में पढ़ा चुका हूँ, उसके बाद तुरंत आपकी क्या आती है, हेल्पिंग वर्ब आती है डब्ल्यू एच वर्ड के बाद। जैसे अगर आपको याद होगा तो हेल्पिंग वर्ब आती है किस केस में, क्वेश्चन मार्क जब होता है, आप क्वेश्चन कर रहे होते हैं, क्वेश्चन इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस हो, ठीक। ये कब है, जब आपका हु स्टार्टिंग में। देखो I know, I know एक फ्रेज है, ऑलरेडी हम कुछ बोल चुके हैं I know, तो हु, अगर हु आ गया तो आप ये मत लिखना, ये गलत हो जाएगा। आपने कहा कि I know who.
are you. ये दोस्तों गलत गलत है। ये क्या है दोस्तों? गलत है, क्योंकि हु के बाद अब आर नहीं आएगा, क्योंकि आपने ऑलरेडी आगे कुछ लिखा है, फ्रेज पहले ही बता चुके हैं। तो आपको इस केस में क्या कहना होता है, फिर आपका ये सही है, who I know who you are, फिर आपको सब्जेक्ट रखना है, फिर आपको हेल्पिंग वर्ब लास्ट में रखनी होती है अगर आगे कोई फ्रेज ऑलरेडी यूज हुआ हो। तो इस चीज का भी ध्यान रखें, ठीक, ये भी बात इंपॉर्टेंट है, ठीक है दोस्तों। When we make choice then we use which instead of who. जब हम चॉइस करते हैं दोस्तों तो हु नहीं लिखते, हम विच लिखते हैं, ठीक। जैसे which is your cow in the herd of cattle, कि जो ये झुंड है किसका, कैटल का, जानवरों का, उसमें तुम्हारी कौन सी गाय है, तो हम क्या करें, उसको पॉइंट आउट करवा रहे कि कौन सी वाली है। तो उस केस में जैसे which is your father in the crowd, उस भीड़ में तुम्हारे पाता, प-, पापा कौन, पिताजी कौन से हैं, तो आपको ये पता है कि पिताजी वैसे तो हु यूज आता उनके लिए, सब्जेक्ट बनाते हैं जब, बट इस केस में हमने विच यूज करा, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, उनको चॉइस ले रहे हैं, उनको उस ग्रुप में से छांट रहे हैं। छांटने के लिए हम विच यूज करते हैं, किसके लिए, जब हम किसके सेंस का कुछ बताते हैं या कौन से हैं, कौन से, हु और हु, हु और विच में दोस्तों ये डिफरेंस आता है। देखो हम यहाँ पे लिविंग या हम क्या कर रहे हैं, फादर की बात कर रहे हैं, ऐसे तो फादर क्या लेता है, हु लेता है, ठीक है, बट इस केस में विच आएगा क्योंकि हम बोल रहे हैं कि भीड़ में से तुम्हारे पापा कौन से, यानी कि हम यहाँ पे छांट रहे हैं, छांटनी कर रहे हैं, पूछ रहे हैं कि इन भीड़ में से कौन से वाला है, इस टाइप से। Whose is not used for non living things के लिए आप हुज नहीं यूज करते। देखो दोस्तों हु जो है सब्जेक्टिव केस है, मैं बता चुका हूं, सब्जेक्ट बनता है, और इसी के लिए जो हमारा हुम है, हुम दोस्तों हमारा ऑब्जेक्टिव केस है, ठीक है, ऑब्जेक्ट है। और जो हुज है ना दोस्तों, ये जो हुज है ये हमारा क्या होता है, ये होता है हमारा पॉसेसिव, क्या होता है, पॉसेसिव प्रोनाउन है। यहाँ पे पॉसेसिव एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ क्योंकि बाद में बुक है, ठीक, क्योंकि नाउन यूज हुआ तो पॉसेसिव एडजेक्टिव है ये। तो ये क्या है दोस्तों, पॉसेसिव है, किसका, हुज का ही, अपने के लिए, ठीक है। जैसे आ, आई का माई होता है ना दोस्तों, उसी तरह से, ठीक। जैसे हुज बुक इज दिस, ये किसकी बुक है, ये करेक्ट है, हुज बुक इज दिस, क्योंकि क्वेश्चन करे तो हुज बुक आ गया, ठीक है, तब जाके आपका वर्ब आया फिर दिस, ठीक है, ये पूरा इस तरह से तो एडजेक्टिव बना है इस टाइम में, ठीक। जैसे whose bridge was inaugurated yesterday, तो दोस्तों ये देख रहे हो आप, ये गलत हो गया। हुज बुक के लिए हुज बुक इज दिस, इस केस में ये सही है, हुज बुक इज दिस, ये केस सही है, क्योंकि जो ये बुक है ना, हम इस बुक की बात नहीं कर रहे हैं दोस्तों, हम कह रहे हैं कि ये बुक किसकी है, यानी कि जिसकी ये किताब हो गई ना दोस्तों, भाई वो जायज सी बात है, जिसकी ये किताब हो गई वो कोई इंसान ही होगा, इंसान ही होंगे, इनकी लिविंग थिंग्स होगी, कोई इंसान ही होगा, ठीक है, जिसकी किताब होगी। तो हम उसकी किताब की बात कर रहे हैं, ना कि किताब को बोल रहे हैं। हम कह रहे हैं कि ये बुक किसकी है, इसलिए हम यहाँ पे कह रहे हैं हुज बुक इज दिस, इसलिए हम इसको यूज कर रहे हैं हुज को, ठीक है। अब whose bridge was inaugurated yesterday, भाई जो ब्रिज है वो किसी एक पर्टिकुलर इंसान का तो है नहीं कि ये किसका पुल है जो कल इनॉग्रेट हुआ, ये तो गलत हो जाएगा ना। तो इस केस में हम कहेंगे which bridge was inaugurated yesterday, कौन सा ब्रिज, ठीक है, हम यहाँ पे कहना चाह रहे हैं कि कौन सा ब्रिज कल इनॉग्रेटेड हुआ। तो इस केस में हम क्या करेंगे, यहाँ पे विच यूज करेंगे, ना कि क्या हु, हुज नहीं यूज होते निर्जीव के लिए, क्योंकि यहाँ पे ब्रिज क्या है, जिंदी चीज नहीं है, थिंग है, तो उसके लिए हम हुज नहीं यूज करेंगे, विच यूज करते हैं। When two or more subjects are jointed by, अगर वो जॉइंट किए गए हैं किससे, as well as, with, along with, together with, and not, in addition to, but और बिसाइड्स। यहाँ पे दोस्तों थोड़ा ध्यान रखना, एंड, एंड का थोड़ा ध्यान रखना, मैं एंड की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ एंड और नॉट, ये दो होना चाहिए, एंड और नॉट। याद रखें मैं सिर्फ और सिर्फ एंड की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं एंड और नॉट की बात कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ टुगेदर विद की और यहाँ अलोंग विद की। देखो कहीं ना कहीं दो दो पेयर जैसा दिख रहा होगा आपको, एज वेल एज की और विद, एक विद हो गया, ये सिंगल है, और इन एडिशन टू एक ये हो गया, और बट हो गया, और बिसाइड्स। बिसाइड्स क्या होता है दोस्तों, एक होता है बिसाइड जिसका मतलब होता है बगल में, बगल में, बट एक होता है बिसाइड्स। बिसाइड्स मतलब मीनिंग होता है दोस्तों इसको छोड़ के, ठीक है, इसके अलावा जिसको कहते हैं हम अलावा, ठीक है, ये होता है बिसाइड्स अगर आपका लास्ट में एस लग जाता है, ठीक, ये केस इसकी बात कर रहा हूं मैं। एज वेल एज भी विद और अलोंग विद साथ में, इसका मतलब होता है दोस्तों साथ में, ठीक है, और टुगेदर विद इसका मतलब ही यही होता है, और एंड नॉट यानी कि दो में से एक भी नहीं, ठीक है, and not in addition to यानी कि एडिशनली, ठीक है। तो ये जब आएंगे किसी सब्जेक्ट में, जब ये यूज होंगे तो आप देखना फिर इन किस तरह से इनको हम यूज करते हैं। और कुछ और भी है, जैसे कि आपका एक्सेप्ट हो गया, एक्सेप्ट मतलब अलावा, बिसाइड की तरह, अला, अलावा सॉरी अलावा, ठीक है, ये भी बिसाइड की तरह हो गया। रेदर देन, एकम्पनाइड बाई, ठीक, और लाइक हो गया, और अनलाइक हो गया, नो लेस देन हो गया, नथिंग बट हो गया। जो ये आपको जो ब्लैक में दिख रहे हैं ना, इनको दोस्तों आपको लर्न करना होगा। क्या करना होगा दोस्तों, लर्न करना होगा, याद करना होगा, रटना होगा इन्हें, ठीक है, इसका कोई और अल्टरनेटिव नहीं है। तो except, rather than, accompanied by, like, unlike, no less than और नथिंग बट, ये द ये द पॉसेसिव एडजेक्टिव प्रोनाउन या पॉसेसिव एडजेक्टिव या प्रोनाउन, ये क्या होगा, फर्स्ट सब्जेक्ट के साथ एग्री करेगा इस केस में। जैसे मैंने कहा दोस्तों Mahesh as well as his parents, आप देख रहे हो Has done his work. आप यहाँ पे नोटिस करना दोस्तों, महेश तो गया, महेश तो सिंगल है, ये और इसके देखो इस साथ में इसके साथ में इसके पेरेंट्स, अगर देखा जाए तो ऐसे तो एक महेश हो गया और दो इसके पेरेंट्स हो गए, तो ऐसे तो ये तीन हो गए। इस हिसाब से तो क्या यूज होना चाहिए था यहाँ पे, हैव यूज होना चाहिए था, क्योंकि प्लूरल सब्जेक्ट बन जाता। बट नहीं दोस्तों, हम इसके जो नियर में जो हमारा इससे जो आगे जो हमारा सब्जेक्ट है उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे वर्ब रखते हैं और इसको भी हम उसी के अकॉर्डिंग रखते हैं। जैसे Mahesh as well as his parents has, has आया क्योंकि महेश सिंगल है, क्योंकि एज वेल एज से पहले वाला देखते हैं, बाद वाला नहीं देखते हैं, ठीक है। Mahesh as well as his parent, जितने भी वर्ड है ये कभी आए तो इनके पहले वाले सब्जेक्ट के साथ हम जाते हैं, ठीक है। Mahesh as well as his parents has आएगा दोस्तों, ठीक है, हैज डन, फिर आएगा हिज वर्क, उसका अपना काम। अब देखो अभी भी पेरेंट्स को हम इंक्लूड नहीं करें, इसी के लिए यूज कर हम ये हिज, हिज मतलब उसका अपना, उसका अपना, ठीक है। हम देयर नहीं कर रहे हैं, देयर तो उनके लिए होता है, अपने के लिए, उनका काम नहीं, मैं हम कह रहे हैं उसका काम, फिर भी हम हिज यूज कर रहे हैं। तो इस तरह से यूज करते हैं, ये हमेशा इसके अकॉर्डिंग जाएगा, ठीक। जैसे यहाँ पे स्टूडेंट्स दोस्तों क्या हो गया, प्लूरल हो गया, along with their cheater teacher, their teacher, तो हम इनके बात नहीं करेंगे, अभी भी हम इसी के अकॉर्डिंग जाएँगे, इन स्टूडेंट के अकॉर्डिंग। तो स्टूडेंट्स क्या है दोस्तों, प्लूरल है, तो मैंने यहाँ पे हैव बीन लिखा है, हैव लिखा है, ठीक है, हैव बीन टेकन। अब देखो देयर यूज करा क्योंकि ये प्लूरल है, इसके अकॉर्डिंग ही जाएँगे हम, ठीक। ब्लड सैंपल, तो इस तरह से एग्री करता है जितने भी ये वर्ड है, जरूरी नहीं एज वेल और अलोंग विद हो, इनमें से कुछ भी हो सकता है, एक्सेप्ट हो सकता है, नथिंग बट हो सकता है, और आपका एंड नॉट हो सकता है, ठीक है, और विद हो सकता है। जितने भी ऊपर भी मैंने कुछ बताए यही, ये सारे के सारे वर्ड इनको इस तरह से ये एग्री करते हैं किसके साथ, सब्जेक्ट के साथ, ठीक है दोस्तों। इसके साथ जो वर्ब आएगी आपकी, ये तो सब्जेक्ट बन गया, इसके बाद जो वर्ब आएगी ये वाली, ये किसके अकॉर्डिंग आएगी, इसके अकॉर्डिंग। दोस्तों ये वर्ब कैसे आती है, सब्जेक्ट कैसा होता है, क्या सब्जेक्ट है, कैसे वर्ब यूज करते हैं, ये मैंने टेंसेज में अच्छे से समझाया, आप उन वीडियोस को देख लें, ठीक है, उन वीडियोस को जरूर देखें। फिर when two subjects are joined by either और नीदर नॉर, देखो इस टाइप से अब होगा इस तरह का, ईदर के साथ और आता दोस्तों, नीदर के साथ नॉर आता है, not not only but also, ये इस तरह के पेयर है, ये नॉन के साथ बट। तो ये जो पेयर होगा इनका किस तरह से काम होगा, इनको भी देखते हैं। ईदर राम और his friends, इधर राम और हिज फ्रेंड्स, इस केस में दोस्तों और के बाद वाला हम देखते हैं। इस केस में जब ये इस तरह से जुड़े होते और के बाद क्या है उस तरह से जाएँगे। जैसे इधर राम, राम सिंगल है तो इस हिसाब से यहाँ पे टेक्स होना चाहिए था, जैसे कि आपको मैंने पढ़ाया है प्रेजेंट indefinite में कि सिंगुलर हमारा क्या लेता है, एस या ई एस लेता है। तो ईदर राम और his friends take their class, तो टेक यूज करा दोस्तों, ना कि टेक्स यूज करा, ठीक। अब नॉट ओनली दे, देखो दे प्लूरल है, but also he goes, but also not only they but also he. देखो हम बट ऑल्सो के बाद क्या आया उसको हमने देखा, देखो बट ऑल्सो, ये देखो नॉट ओनली बट ऑल्सो, देखो दो पेयर है, इसके बीच में सब्जेक्ट है, ये देख रहे हो आप, नॉट ओनली और बट ऑल्सो, ये वाला पेयर, ये वाला देख रहे होंगे आप, नॉट ओनली बट ऑल्सो ये वाला। तो इसमें not only they but also, फिर ही आया, ही के अकॉर्डिंग जाएँगे हम इस वर्ब में। पहले हम क्या चल रहे थे इसमें, तो हम क्या चल रहे थे, पहले के अकॉर्डिंग चल रहे थे, बट जब हमारे इस तरह के पेयर होंगे, ये either or, neither nor, not only but also, non but, in case में हम क्या जाते हैं, सेकंड के अकॉर्डिंग जाते हैं। Goes to market for buying his, देखो हिज आएगा ना कि हम दे का देयर करेंगे, हम भी his he use करेंगे, इसलिए क्योंकि हम इसी सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चल रहे हैं, ठीक। When two or more nouns are joined by and, and each every, and से जुड़े हो, चाहे दो से ज्यादा, जैसे हम कहते और के लिए कहते हैं ना हम एंड, या each every is used, uh, before each noun, ठीक है। Singular pronoun, singular adjective and singular verb will follow. अब ये कैसे, देखो इसको देखते हैं, every man and every woman. अब देखो एवरी मैन सिंगल है, एवरी मैन मतलब एक एक आदमी, तो हम पर्टिकुलर पर्टिकुलर की बात कर रहे हैं, वो कितने हैं नहीं पता, एक एक की सिंगल सिंगल की, यानी कि सबके एक एक की बात हो रही है, एक एक करके। Every man and every woman, देखो दोस्तों हैज यूज करा जो कि सही है, देयर नहीं आएगा। आप ये नहीं समझे कि यहाँ पे एवरी मैन है या एवरी वोमैन है तो ये एक से ज्यादा हो जाएँगे, नहीं, एवरी जब कहीं आता है, ठीक है, एडजेक्टिव के तौर पे पहले आया है ना नाउन से पहले, जब इस तरह से एडजेक्टिव आ, एवरी आता है ना, तो इसलिए ये सिंगुलर ट्रीट होता है दोस्तों, ठीक है, तो ये रॉन्ग हो जाएगा, ये सही है। Every man and every woman, has देखो हैज यूज हुआ क्योंकि हम क्या करें, हम सिंगुलर ट्रीट होगा ये एवरी एंड, चाहिए कितने ही से जुड़ा हुआ है, पर एवरी लगा हो अगर, ठीक है, आगे एवरी लगा हो, देखो वोमेन है एवरी और मैन है एवरी, तो ये भी ध्यान रखें एवरी के बाद प्लूरल आता है, जैसे मैन है, मैन की प्लूरल जो होती है दोस्तों ये होती है, तो हम ये नहीं यूज करेंगे, हम यही वाली यूज करेंगे। वोमेन में भी देख रहे हो, वोमेन का जो प्लूरल होता है दोस्तों ये सिंगुलर है, प्लूरल ये होती है वोमेन, जिनको हम औरतें बोलते हैं, ई लग जाता है जिस तरह से मैन में लगता है प्लूरल में, ठीक है। तो यहाँ देख रहे एवरी के बाद तो सिंगुलर ही आएगा, every man and every woman, ऐसे मत करना एवरी मैन, ये वाला मैन मत लिखना, एवरी वोमेन ये नहीं लिखना है, ये लिखते हैं एवरी के बाद हमेशा सिंगुलर वाला, ठीक। हैज तो ये एंड से जुड़ जाएगा, तो आप इसको दो के साथ कंफ्यूज ना हो, इसको सिंगल माने, तो सिंगल के लिए हैज यूज करते हैं और प्लूरल के लिए हैव यूज करते हैं, तो हम हैज यूज करेंगे और हिज भी करेंगे दोस्तों, क्योंकि हम इनको सिंगल मान रहे हैं तो his he use करेंगे, ठीक, ये करेक्ट हो जाएगा। When many ए या ए एन, ये कुछ मैनी के साथ इस तरह से यूज होगा, या कोई भी फिर यहाँ पे सिंगुलर सब्जेक्ट होगा। भाई देखो ए एन Article है और इसके बाद जो भी कोई सब नाउन आएगा वो सिंगुलर होना चाहिए, प्लूरल तो आएगा नहीं ए एन के बाद, तो मैनी के बाद जब ये सिंगुलर टाइप का कोई भी आएगा नाउन, ठीक है, तो क्या होगा सिंगुलर, फिर इस तरह से यूज करेंगे। कैसे, चाहे वो प्रोनाउन हो चाहे एडजेक्टिव हो सिंगुलर, ठीक है। यहाँ पे।
ठीक, जैसे मैनी ए बॉय, अब बॉय देख रहे हो, यहाँ पे ऐसे नहीं लिख सकते दोस्तों आप, मैनी ए बॉयज, जो कि मैं Article के चैप्टर में बता चुका हूँ, ए लगेगा तो आप ये एक को बताता, यहाँ बॉयज नहीं होगा, ये Article के चैप्टर से सीखोगे आप। अगर आपने नहीं देखा है तो जाएँ आप, अगर आपको ये कोर्स आपको पूरा, इसको आपको पूरा इस खरीदना है, देखना है, तो प्लीज़ आप वेबसाइट पे विजिट करें, वहाँ से देख लें, ठीक है, वहाँ पड़ा हुआ और कुछ वीडियोस फ्री भी है यूट्यूब पे। Many a boy has met his destiny, ठीक, तो many a boy has he use करेंगे हम और इसके लिए हीज यूज करेंगे, ठीक है दोस्तों। बाकी तो ये, बाकी तो रेस्ट ऑफ सेंटेंस ही है। बाकी मैनी ए मैन, तो मैनी ए यूज करा तो हमारा सिंगल हो जाएगा सब्जेक्ट, तो हैज यूज करेंगे, ठीक। Each of, either of, neither of, ठीक है, ईच, ईदर, नीदर, इस टाइप के जब भी आप देखेंगे ना, यहाँ पे of, either of, neither of, each of, इस टाइप के ये फॉलोड होते हैं दा के बाद। Plural noun, plural pronoun, but singular adjective, singular verb and singular pronoun are used, ठीक है। ये देखो अब ये कैसे, देखो मैंने कहा कि each of the boys, each of the boys, अब इनके साथ जैसे ईच ऑफ लगा ना दोस्तों, पहले तो ईच एवरी लग रहा था, ठीक है, जब आपका ये ईच ऑफ, ईदर ऑफ, ठीक है, नीदर ऑफ, इस तरह से जब ये यूज होगा दोस्तों, तो इसमें आपको दा लगने के बाद प्लूरल फॉर्म आएगी हमेशा, याद रखना। जैसे either of the boys has taken his seat, each के लिए देखो बॉयज आएगा, बट ये आएगा, आएगा हिज ही, आप यहाँ पे देम नहीं करें, आप ये सोच रहे बॉयज है तो देम आएगा, नहीं, देखो यहाँ भी सिंगुलर ट्रीट हो रहा है, बट यहाँ पे कंफ्यूज हो जाओगा बॉयज देख के, नहीं आपको यहाँ पे इसके अकॉर्डिंग जाना है, हैज आएगा और हिज आएगा, ठीक है, इसको कंफ्यूज मत होना। हाँ भले ही आपका ईच ऑफ द ये यूज हुआ, जैसे ईच ऑफ या ईदर ऑफ दी, इस तरह से कि चॉइस के लिए होता है, तो ये हमेशा चॉइस के लिए एक से ज्यादा में की जाती है ना चॉइस, तो ये प्लूरल जाएगा, कोई दिक्कत, बट इसके अकॉर्डिंग ये वर्ब नहीं लिखनी है, इसके अकॉर्डिंग लिखनी है। ये जो हमारा यहाँ पे दिया हुआ ना प्रोनाउन ईच ऑफ, इसके अकॉर्डिंग जानी है वर्ब, जो कि ईच ऑफ हमारा सिंगल यूनिट को रिप्रेजेंट करता है, एक एक करके जिसको हम कहते हैं, एक एक की बात करते हैं, प्रत्येक जो होता है, प्रत्येक, प्रत्येक क्या होता है दोस्तों, एक एक होता है कि नहीं, तो इसलिए ईच वही है, तो हैज आएगा और हीज आएगा। नॉन ऑफ देम, देखो नॉन ऑफ देम ये वंस अगेन ऑब्जेक्ट है, किसका, दे का ऑब्जेक्ट है, क्या देम, दे का देम हो जाता है ऑब्जेक्ट, जो कि क्या है प्लूरल के केस में आता है। तो नॉन ऑफ देम वॉज आएगा। देखो दोस्तों ये एक नहीं समझे आप, यहाँ पे वर आना चाहिए था इस हिसाब से, नहीं हम जाएँगे नॉन ऑफ के एक्स। यहाँ मैं बता चुका हूँ इधर ऑफ नॉन ऑफ ये सब होता है, ईच ऑफ इधर ऑफ, और यहाँ पे नॉन ऑफ भी कर सकते हो आप, नॉन ऑफ। तो ये जो सारे जो वर्ड है इनके बाद जब भी आप यूज करते हो वर्ब तो वो होनी चाहिए सिंगुलर नेचर के, ठीक है। डिप्राइड फ्रॉम फिर हीज आएगा, क्योंकि देम नहीं, देम के लिए देयर नहीं यूज करेंगे हम, हीज यूज करेंगे क्योंकि हम नॉन ऑफ की कर रहे हैं, किसी की भी बात नहीं कर रहे हैं। नॉन ऑफ का मतलब कोई भी नहीं, ठीक है, किसी की भी बात।
तो इसी के साथ दोस्तों प्रोनाउन वाला चैप्टर फिनिश हो चुका है हमारा, ठीक है। अब हम नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे वर्ब वाला, ठीक है दोस्तों। तो अगर आपको फैक्ट्स की वीडियोस या आपको वोकैबुलरी सीरीज देखनी है तो आप जाइए और मेरी वोकैबुलरी सीरीज पूरी देख लीजिए, क्या, जिसका नाम है मॉर्निंग कॉफ़ी विद prdfact, ठीक है दोस्तों, मॉर्निंग कॉफ़ी विद prdfact, ये मेरी सीरीज है, वहाँ पे जाइए, उसे सर्च करें यूट्यूब पे, आपको मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। थैंक यू सो मच, मिलते हैं वर्ब के चैप्टर को लेके।